Welcome to next exam. आज है 29 April 2022 और 29 April 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे मैं इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप हमारे telegram ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने telegram ग्रुप का लिंक दे दिया है, वहां पे आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कार्यस्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए वैश्विक दिवस कब मनाया गया है? तो अभी कार्यस्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए वैश्विक दिवस 28 अप्रैल को मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। विश्व स्तर पर व्यावसायिक दुर्घटनाओं और बीमारियों को रोकने के लिए ये हर साल 28 अप्रैल को कार्यस्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए वैश्विक दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार इसकी थीम क्या है? Act together to build a positive health and safety culture. क्या है? Act together to build a positive health and safety culture. अच्छा, अभी तक अप्रैल में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं? अभी 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया था और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस भी 25 अप्रैल को ही मनाया गया। 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया। यहाँ पे मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था कि जो पंचायती राज व्यवस्था है ये त्रिस्तरीय व्यवस्था है। इसको त्रिस्तरीय बनाने का सुझाव किसने दिया था? बलवंत राय मेहता समिति ने। 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाया गया और 23 अप्रैल को ही अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया गया। 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे मनाया गया और इस बार के वर्ल्ड अर्थ डे की थीम थी इन्वेस्ट इन our planet. 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया गया और विश्व रचनात्मकता और नवाचार दिवस भी 21 अप्रैल को मनाया गया। इस बार इसकी थीम थी कोऑपरेशन। 20 अप्रैल को संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस मनाया गया। 19 अप्रैल को वर्ल्ड लीवर डे मनाया गया। 18 अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया गया और इस बार के वर्ल्ड हेरिटेज डे की थीम थी हेरिटेज एंड क्लाइमेट। 17 अप्रैल को विश्व हीमोफिलिया दिवस मनाया गया। 16 अप्रैल को विश्व आवाज दिवस मनाया गया और इस बार के विश्व आवाज दिवस की थीम थी लिफ्ट योर वॉइस और 16 अप्रैल को ही हाथी बचाओ दिवस भी मनाया गया। 15 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश राज्य स्थापना दिवस मनाया गया और विश्व कला दिवस भी 15 अप्रैल को मनाया गया। 14 अप्रैल को विश्व चगास रोग दिवस मनाया गया और 14 अप्रैल को ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की 131वीं जयंती मनाई गई। इस 131वीं जयंती पर तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन ने अब अंबेडकर जयंती को समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। अच्छा, अभी तमिलनाडु ने एक घोषणा और की है, 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक दिवस मनाने की घोषणा की है। 13 अप्रैल को सियाचिन दिवस मनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय पगड़ी दिवस मनाया गया और जलियांवाला बाग हत्याकांड की 103वीं बरसी मनाई गई। 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 11 अप्रैल को विश्व पार्किंसंस दिवस, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस और ज्योतिबा फुले की जयंती मनाई गई। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया और 10 अप्रैल को ही पाम संडे मनाया गया। ईस्टर से पहले जो संडे पड़ता है उसे पाम संडे कहते हैं। 9 अप्रैल को सत्तावनवां सीआरपीएफ शौर्य दिवस मनाया गया। 8 अप्रैल को सेना आयुध कोर का दो सौ सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खदान कार्य में सहायता दिवस मनाया गया। 2 अप्रैल को राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस मनाया गया और 2 अप्रैल को ही विश्व ऑटिज्म दिवस मनाया गया। 1 अप्रैल को उत्कल दिवस मनाया गया, इसे उड़ीसा दिवस कहते हैं, और 1 अप्रैल को ही आरबीआई का स्थापना दिवस भी मनाया गया। तो ये अप्रैल के अभी तक के इंपॉर्टेंट डे हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40,000 लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र पर्यटन निकाय से हट गया है? तो अभी रूस यूक्रेन विवाद की वजह से रूस को अभी संयुक्त राष्ट्र पर्यटन निकाय से हटा दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। यूएनडब्ल्यूटीओ यानी कि United Nation World Tourism Organisation ने रूस को संयुक्त राष्ट्र पर्यटन निकाय से हटा दिया है। अब यूएनडब्ल्यूटीओ इसकी स्थापना कब हुई? 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मैड्रिड में। और मैड्रिड कहाँ पे है? स्पेन में। और यूएनडब्ल्यूटीओ के प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? जुराब पोलोलिस्किस्बी। कौन है? जुराब पोलोलिस्किस्बी।
अब रूस, तो ये है मैप में रूस। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रूस की करेंसी क्या है? रशियन रूबल। रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। और रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिखाइल मित्सुतिन। अच्छा, अभी रूस ने फेसबुक पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया है, ये भी रूस यूक्रेन विवाद की वजह से हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ ने रूस के राष्ट्रपति को अध्यक्ष के पद से हटा दिया है, ये भी इसी विवाद की वजह से है। आईओसी ने रूस के राष्ट्रपति से शीर्ष ओलंपिक सम्मान वापस ले लिया है। रूस ने दुनिया के सबसे बड़े विमान मारिया को तबाह कर दिया है। बाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसकी रिपोर्ट के अनुसार डोपिंग रोधी नियमों का उल्लंघन करने के मामले में रूस टॉप पर है। अच्छा, इंडिया और रसिया के बीच में कौन सी Defence Exercise होती है? इंद्र एक्सरसाइज इंडिया और रसिया के बीच में होती है। रसिया में उरल के पहाड़ है, लेक बैकाल है और माउंट एल्बरस है। अच्छा, रूस में भारत के राजदूत कौन है? डीवी वेंकटेश वर्मा। कौन है? डीवी वेंकटेश वर्मा। एक क्वेश्चन और बन जाता है रूस से कि रूस की संसद का नाम क्या है? तो रूस की संसद का नाम है ड्यूमा। क्या है? ड्यूमा। अच्छा, रूस में लीडर ऑफ अपोजिशन है एलेक्सी नवेल्नी, उनको सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 21 में वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ अकाउंट्स 2022 की मेजबानी कौन करेगा? तो 118 साल के इतिहास में पहली बार 21वें वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ अकाउंट्स 2022 की मेजबानी अपना देश भारत करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और इसमें 130 देशों के 6000 शीर्ष अकाउंटेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने संगीत को बढ़ावा देने के लिए संगीत परियोजना शुरू की है? तो अभी मेघालय सरकार ने संगीत को बढ़ावा देने के लिए संगीत परियोजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मेघालय, तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और मेघालय के गवर्नर कौन है? सत्यपाल मलिक। अभी यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में मेघालय का लिविंग रूट ब्रिज शामिल हुआ है। तिरासीवीं राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी मेघालय करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कैबिनेट ने किस पेमेंट बैंक के लिए 820 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता को मंजूरी दी है? तो अभी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के लिए 820 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता को मंजूरी दी गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 2018 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? जे वेंकटरामू। कौन है? जे वेंकटरामू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्वच्छ ऊर्जा के लिए नॉर्वे के इक्विनोर के साथ समझौता किया है? तो अभी ओएनजीसी ने स्वच्छ ऊर्जा के लिए नॉर्वे के इक्विनोर के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas corporation, इसकी स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली के बसंत कुंज में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? सुभाष कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एम विजयन का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो एम विजयन ये एक प्रतिष्ठित जीव विज्ञानी थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे एम विजयन, ये एक प्रतिष्ठित जीव विज्ञानी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किसके सहयोग से women change makers video series जारी की है? तो अभी भारत सरकार ने नेटफ्लिक्स के सहयोग से आजादी के अमृत कहानियों के रूप में ये women change makers video series जारी की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इसे सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने नेटफ्लिक्स के साथ मिलकर जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एंटरप्राइज इंडिया का उद्घाटन किया है? तो अभी हमारे प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय एमएसएमई मंत्री हैं नारायण राणे, इन्होंने एंटरप्राइज इंडिया का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश से 2023 विश्व आइस हॉकी चैंपियनशिप की मेजबानी छिन गई है? तो अभी रूस यूक्रेन विवाद की वजह से रूस से 2023 विश्व आइस हॉकी चैंपियनशिप की मेजबानी छिन गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अंतर्राष्ट्रीय आइस हॉकी महासंघ ने यह घोषणा की है कि अब 2023 का विश्व आइस हॉकी चैंपियनशिप रूस में नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 19 लाख करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन तक पहुंचने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन सी बनी है? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज अभी 19 लाख करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन तक पहुंचने वाली पहली भारतीय कंपनी बनी। अब रिलायंस इंडस्ट्रीज, तो इसकी स्थापना कब हुई? 1973 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? मुकेश अंबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने मिसाइल लाइफ नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो अभी बीजिंग ने मिसाइल लाइफ नामक पुस्तक का विमोचन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। साथ में चीन एयरोस्पेस दिवस के अवसर पर यह मिसाइल लाइफ नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रॉबर्ट गोलोब किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो रॉबर्ट गोलोब ये अभी स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है रॉबर्ट गोलोब और यही स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अब स्लोवेनिया तो ये है मैप में स्लोवेनिया। स्लोवेनिया की कैपिटल क्या है? लुजुबिजान। क्या है? लुजुबिजान। स्लोवेनिया की करेंसी क्या है? यूरो। और स्लोवेनिया के अब नए प्रधानमंत्री तो यही बन गए हैं, रॉबर्ट गोलोब। अच्छा, अभी पैट्रिक अची आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री बने थे। शहबाज शरीफ पाकिस्तान के तेईसवें नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं। सरदार बर्डीमुखामेदोव ये तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति चुने गए। कैटलिन नोवाक ये हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। गेब्रियल बोरिक फॉन्ट ये चिली की सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं। और विक्टर ऑर्बान ये चौथी बार हंगरी के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। तो ये अभी नए प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गूगल ने किस राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी गूगल ने तेलंगाना के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तेलंगाना, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है कि प्राणहिता पुष्करुल त्योहार तेलंगाना में मनाया गया। तेलंगाना ने 100% आबादी को कोविड की पहली डोज लगाने का लक्ष्य हासिल किया है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रर्बन मिशन को लागू करने में तेलंगाना टॉप पर रहा। भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता और सुलह केंद्र का उद्घाटन तेलंगाना में हुआ है। अभी तेलंगाना राज्य के कारागार विभाग ने माई नेशन स्टॉल लगाया है। हैदराबाद पुलिस ने महिला सुरक्षा के लिए साथ साथ अब और भी पास पहल की शुरुआत की। काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर ये तेलंगाना में है और इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। इसे रामप्पा मंदिर भी कहते हैं। तेलंगाना हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस हैं हिमा कोहली। ये पूरे भारत में एकमात्र महिला चीफ जस्टिस हैं। तेलंगाना में कबर टाइगर रिजर्व है, अमराबाद टाइगर रिजर्व है, काशू ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क है, महावीर हरिणा वनस्थली नेशनल पार्क है और मृगावड़ी नेशनल पार्क है। तेलंगाना में कानुमा त्योहार मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022-23 के लिए नैसकॉम का चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी कृष्णन रामानुजम को।
2022-23 के लिए नैसकॉम का चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया? तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये है कृष्णन रामानुजम, ये टीसीएस से संबंधित हैं और अभी नैसकॉम का चेयरपर्सन इन्हीं को अपॉइंट किया गया है। अब नैसकॉम, तो नैसकॉम की स्थापना कब हुई थी? 1988 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? देवजानी घोष। कौन है? देवजानी घोष। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022 की शुरुआत कहां हुई है? तो अभी मनीला में बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022 की शुरुआत हुई, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही थे और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सामाजिक जागरूकता अभियान सांस शुरू किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next exam सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.